Hello guys, welcome back to your YouTube channel SKM study. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा। यहां पर लेकर आए हैं आप सभी के लिए class 12 Chemistry का half yearly paper. जी हाँ, ये आपके बोर्ड वाला जो आपके स्कूल में आ रहा है उसका हाफ ईयरली है। सभी स्कूलों में ये सब पेपर आपके यहाँ आ रहे हैं, ठीक है ना। और पेपर कोड क्या है, APN 24। कुछ बच्चे तो ऐसे कमेंट किए थे, गुरुदेव आप जो ये पेपर दिए थे काश पहले ही हम पढ़ के गए होते तो हमारा एग्जाम में अभी तक अच्छा नंबर आता, क्योंकि ये पेपर मेरे बोर्ड में आया हुआ था। मतलब जो हमारे स्कूल का एग्जाम half yearly चल रहा है अर्धवार्षिक परीक्षा का, उसमें ये हमारा गुरुजी आया हुआ था। आप देखेंगे, एक चीज नोटिस करेंगे, आपके जो half yearly paper बनाए जा रहे हैं, बोर्ड का सख्त निर्देश है कि भाई आप वो पेपर बनाइए जो बोर्ड में आ रहा है, जैसे बोर्ड में आ रहा है सेम टू सेम उसी पैटर्न पर यहाँ पे पेपर बनाए जा रहे हैं। 70 नंबर का क्या है, पूर्णांक है यहाँ पे, ऊपर नाम और अनुक्रमांक भरना है। 3 घंटे 15 मिनट का आपको टाइम मिलेगा। ये रसायन विज्ञान Chemistry का क्या है सर, पेपर है। सभी प्रश्न करना अनिवार्य है, प्रत्येक प्रश्न के सम्मुख उसके निर्धारित अंक दिए गए हैं। सबसे पहले यहाँ पे क्या है सर, बहुविकल्पी है। क्या है, बहुविकल्पी। पहला यहाँ पे प्रश्न है कि प्रत्येक खंड में 4 विकल्प है, सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। मोल प्रभाज का मात्रक होता है। मोल प्रभाज का मात्रक क्या होता है भैया, मोल लीटर इनवर्स। क्या होता है, मोल लीटर इनवर्स मोल प्रभाज का मात्रक होता है। अगला है, निम्नलिखित में से नाभिक रागी न्यूक्लियोफाइल है, वो क्या है सर जी, सेकंड वाला आपका ओ एच है, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे आपका जो, यहाँ पे आपका ये हमारा जो यहाँ पे ओ एच आयन है, ये हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला है एसीटोन का सूत्र है सर। एसीटोन का सूत्र क्या होता है, एसीटोन का जो सूत्र होता है वो होता है C S three single bond C double bond O जुड़ा हुआ है, single bond C S three यहाँ पे जुड़ा हुआ है। तो ये हमारा क्या होता है, आपका एसीटोन का सूत्र होता है। अगला यहाँ पे प्रथम कोट की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक मात्रक होता है सेकेंड इनवर्स होता है। क्या होता है सर, सेकेंड इनवर्स होता है, सेकेंड इनवर्स होता है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं सर, यहाँ तक कोई दिक्कत आपको होनी भी नहीं चाहिए। अगला है यहाँ पे आपका क्या है यहाँ पे, यदि A L two S O four का होल थ्राइस, ठीक है ना, का वियोजन, का वियोजन 100% हो तो इसके लिए वांट हाफ गुणांक कितना होगा, तो इसके लिए हाँ वांट हाफ जो गुणांक होगा ये हमारा होने वाला है आपका 5। कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। अगला है यहाँ पे आपका।
छह नंबर वाला, किसी विलयन के लिए ताप पर निर्भर करने वाली सांद्रता होती है। किसी विलयन के लिए ताप पर निर्भर करने वाली सांद्रता क्या होती है? क्या होती है इसकी निर्भर करने वाली? तो वो होती है आपकी मोलरता। क्या होती है? मोलरता होती है। अगला यहाँ पे फिनॉल की प्रकृति होती है। सात नंबर यहाँ पे है, फिनॉल की प्रकृति कैसी होती है? तो फिनॉल की जो प्रकृति होती है यह उभयधर्मी होती है। कैसी होती है फिनॉल की प्रकृति? उभयधर्मी होती है। कैसी होती है? उभयधर्मी। फिर अगला यहाँ पे बेंजीन के साथ आदर्श विलयन बनाता है, इसको आप खुद से करिएगा, इसके आंसर नहीं मिले थे, ठीक है ना। अगला है यहाँ पे आपके ऑक्सीजन तथा सूर्य के साथ की उपस्थिति में क्लोरोफॉर्म के साथ ऑक्सीकरण बनाने वाली जहरीली गैस क्या है? और कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड या अमोनिया या फॉस्फीन। और यहाँ पे टीचर आयोडीन है, क्या है? आई टू का जलीय घोल, के एल का जलीय घोल, आई टू का जलीय घोल या फिर के एल का अल्कोहलिक घोल। इसका राइट आंसर आपका ये हो सकता है आई टू का अल्कोहलिक घोल, बट आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है ना। कुछ क्वेश्चन खुद से सॉल्व कर लेंगे, अगर मान लीजिए बहुविकल्पी में कोई मिस्टेक है तो बता दीजिएगा, नहीं तो आप सॉल्व भी कर लीजिएगा, ठीक है ना। मेरे ऊपर पूरे बहुविकल्प भरोसा मत करिए, क्योंकि तुरंत ही मैंने सॉल्व किया था जैसे ही पाया। उसके बाद यहाँ पे है अति लघुत्तरीय प्रश्न, ये आपके दो दो नंबर वाले हैं। पाँच सौ एम एल विलयन में चार ग्राम एन घुला है तो विलयन की मोलरता ज्ञात कीजिए। अगला है एस एन वन तथा एस एन टू अभिक्रिया की त्रिविमी समावयता आपको लिखना है, और ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का उपयोग करके एथेनॉल तथा ब्यूटेन टू ऑल बनाइए। फिर यहाँ पे पांचवा वाला है, किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक छह दशमलव नौ तीन सेकंड है, सेकंड इनवर्स है, तो अभिक्रिया की अर्धायुकाल गणना कीजिए। फिनॉल की एरियरीन बनाने की रासायनिक समीकरण लिखिए और यहाँ पे निम्नलिखित को निम्नलिखित को क्या लिखना है यहाँ पे, निम्नलिखित में अम्लीयता के बढ़ते क्रम को व्यवस्थित करिए। अम्लीयता रहना चाहिए, अम्लीयता लिखा हुआ है कि बढ़ते क्रम को आपको करना है। उसके बाद यहाँ पे डीडीटी की संरचना एवं रासायनिक सूत्र लिखिए अथवा में फ्रेयॉन पर संक्षिप्त टिप्पणी दीजिए कि फ्रेयॉन होता क्या है। ये सब जैव अणु से बने हुए प्रश्न है ऊपर वाला, देखिए यहाँ पे डीडीटी वाला, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे खंड ग है कि आदर्श तथा अनादर्श विलयन में भेद कीजिए और एक एक उदाहरण दीजिए। फिर यहाँ पे निम्नलिखित अभिक्रियाओं को पूर्ण करना, ये अभिक्रिया वाला है। फिर कॉपर सल्फेट जल विलयन में जीरो पॉइंट टू एम्पियर की धारा एक घंटे तक प्रवाहित किया गया तो कैथोड पर एकत्रित कॉपर के दरमियान गणना कीजिए, तीन नंबर का है। फिर बारहवां है, ताप में 350 केल्विन से 400 केल्विन तक वृद्धि करने पर एक प्रथम कोट अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मान पाँच गुना हो जाता है, तो इस अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा की गणना कीजिए। और इन्होंने आर बराबर दे दिया है, यहाँ पे क्या दिया है आर बराबर, आठ दशमलव तीन एक चार जूल कैल्विन इनवर्स यानी कि जूल प्रति केल्विन हो जाएगा मोल इनवर्स। और यहाँ पे आपका दिया है लॉग वन का मान कितना दिया है यहाँ पे, ये थोड़ा सा गलत है, यहाँ पे लॉग इन्होंने दिया है, हाँ पावर टू का मान zero point three one three zero one zero इन्होंने दे रखा है। तेरह नंबर विद्युत अपघटन क्या है, सोडियम क्लोराइड के सांद्र अम्लीय विलयन के वैद्युत अपघटन के उत्पाद लिखिए। और चौदहवां है निम्नलिखित में से किसी तीन परिवर्तन का रासायनिक समीकरण दीजिए। क्लोरोएथेन से ब्यूटेन, फिनॉल से टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल, प्रोपीन से वन ब्रोमोप्रोपेन, एथेनॉल से एथेनल और एथेनोइक अम्ल से एथेनॉल। फिर पंद्रहवां नंबर यहाँ पे प्रश्न है, क्या है, प्रथम कोट की अभिक्रिया पचहत्तर परसेंट पूर्ण होने में साठ मिनट का समय लेती है। इस अभिक्रिया की अर्ध आयु काल की आपको क्या करना है, गणना करना है। फिर यहाँ पे विस्तृत उत्तरी प्रश्न है कि निम्नलिखित सेल का सेल विभव आपको ज्ञात करना है, ये इन्होंने दे रखा है जेड और ई नॉट सेल का मान इन्होंने दे रखा है। फिर यहाँ पे इन्होंने किसी पांच की आपको अभिक्रिया लिखना है, दिए तो वैसे इन्होंने छह है, हाँ छह, हाँ छह ही दिए हैं, लेकिन आपको पांच का लिखना है। जैसे सैंडमायर अभिक्रिया, स्टीफन अभिक्रिया, स्टार्ड अभिक्रिया, रीमर टाइमर अभिक्रिया, ना फिंकलस्टीन अभिक्रिया और क्लीमेंसन अपचयन उन्होंने दे रखा है। उसके बाद बोला यहाँ पे अठारह नंबर वाला हेनरी का नियम लिखिए, और या और दूसरा इसमें सवाल है तीन सौ केल्विन ताप पर सुक्रोज के डेसी डेसीमोलर है ना क्या यहाँ पे, यहाँ पे हाँ हाँ डेसीमोलर विलयन के परासरण दाब की गणना कीजिए। उसके बाद है किन्हीं दो को उत्तर लिखना है, अपक्रिया की कोट एवं आणविकता विभेद आपको उत्पन्न करना है, अभिक्रिया वेग तथा अभिक्रिया वेग पर ताप का प्रभाव, आरेनियस समीकरण को समझाइए, सक्रियण ऊर्जा क्या है, अपक्रिया वेग पर उत्प्रेरक का प्रभाव आपको बताना है। फिर यहाँ पे आपको ये अभिक्रिया पूर्ण करना है, बस यह आपका लास्ट वाला सवाल। ये रहा आपका class 12 Chemistry का जो अर्धवार्षिक half yearly का पेपर है, आप इसको देख लीजिएगा। और मैं कोशिश करूंगा कि आपको पूरा पेपर दे दूं एक बार, ठीक है ना। उसके बाद आपका half yearly खत्म ही हो जाएगा, फिर आ जाएगा नवंबर, फिर बोर्ड की तैयारी करेंगे जमकर हम लोग, और बाकी कुछ बचेगा नहीं। और हाँ, चैनल को नहीं किए यह सब्सक्राइब तो कर लीजिए, सब्सक्राइब, क्योंकि बोर्ड एग्जाम की तैयारी बेहतरीन तरीके से मैं आपको करवाऊंगा। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।